Hi everyone, my name is Swati, your English educator from Magnet Brains. हम कर रहे हैं ग्रामर और ग्रामर में after introduction we did sentence. हमने पूरा सेंटेंस कंप्लीट किया था, उसका एक छोटा सा पार्ट बचा है जो है question tags, ठीक है। बट जो कल जितने भी सेंटेंसेस के हम लोगों के वीडियोस अपलोड हुए हैं उसमें I understood कि जो जंबल और अनजंबल्ड वर्ड्स थे, ठीक है, जिसमें आपको एक मीनिंगफुल सेंटेंस फॉर्म करना था, उसमें बहुत सारे बच्चों को कुछ इश्यूज आ रहे थे, ठीक है। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल कि आज हम एक काम करते हैं, अभी हम पूरा वापस रिपीट नहीं करेंगे, हम उनको एक बार और एक अलग तरीके से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो हम एक छोटी सी एक्सरसाइज करेंगे जहाँ पे हम जम्बल्ड और अनजम्बल्ड को एक बार समझेंगे। एक बार मैं आपको दो तीन ट्रिक्स बताऊंगी कि उसको आप किस तरीके से कर सकते हो, ओके। और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे विद our question tags, ठीक है। सो लेट्स बिगिन गाइस। और मुझे कल ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस में और टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस में मैंने वोकैबुलरी वर्ड्स दिए हैं, मुझे सेंटेंसेस तो नहीं आए अभी तक, तो ये क्या हो रहा है। अच्छा, एक चीज़ और बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, um, आप लोग जब मेरे साथ सेशन में बैठते हो, ठीक है, हम जब सेंटेंसेस फॉर्म करते हैं, हम एक्सरसाइजेस करते हैं, बहुत सारे न्यू वर्ड्स उन एक्सरसाइजेस में भी आते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ पूरे टाइम अपना पेन और पेपर अपने साथ रखो, because trust me, अगर मेरे साथ उतनी ही मेहनत करोगे जितनी I am expecting, then you can really you know bloom as a like as as good as you know new. You can bloom. When I say you can bloom, it means आप खिल जाओगे, लेकिन here what I say, what I mean to say कि आप इंग्लिश में बेहतरीन हो जाओगे, okay. So guys, let's begin with our jumbled sentences. So here what I have done is मैंने फ्रेजेस, छोटे-छोटे फ्रेजेस जो होते हैं उनको ऑलरेडी सेग्रीगेट कर लिया है और ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। Played many games in India are. अब इसमें क्या होता है, पहले आप देखो कि आपका सब्जेक्ट क्या हो सकता है। जम्बल्ड और अनजम्बल्ड में पहली चीज़ समझो कि आपका सब्जेक्ट क्या हो सकता है। प्लेड तो हो नहीं सकता, मेनी गेम्स नहीं हो सकता, और मतलब गेम्स एक बार के लिए हो सकता है और इंडिया हो सकता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ये देखना है कि आपका सब्जेक्ट क्या हो सकता है। रेड हो जा भाई, ओके। Now अब यहाँ पे क्या होता है, इन इंडिया, ठीक है। अब हमें यहाँ पे ये देखना है कि किस तरीके से हमारा सेंटेंस फॉर्म हो सकता है। अगर हम in India are played many games नहीं होगा, many games are played in India sounds correct. तो आपका क्या है, सब्जेक्ट हो गया आपका मेनी गेम्स, और सब्जेक्ट के बाद मतलब ये जो सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, ये जो एक बेसिक कंस्ट्रक्शन होता है सेंटेंस का, एक स्ट्रक्चर होता है सेंटेंस का, उसको ट्राई करना, फॉलो करो। जब अगर उसको फॉलो करोगे तो आपको जम्बल्ड से, मतलब जम्बल्ड से अनजम्बल करना बहुत ईजी हो जाएगा। ओके, सो मेनी गेम्स, फिर आपने अपना वर्ब यूज़ किया आर प्लेड, ये आपका वर्ब हो गया आर प्लेड, और इन इंडिया हो गया आपका ऑब्जेक्ट। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। क्रिकेट नहीं, most popular games the cricket and football are. अब ऑब्वियसली यहाँ पे आपका सब्जेक्ट दिख रहा है हमको क्रिकेट एंड फुटबॉल, इसके बाद आएगा वर्ब मतलब आर। ठीक है, अब इसके बाद आपका ऑब्जेक्ट आएगा। अब जब दिख रहा है मोस्ट पॉपुलर गेम्स द, तो इसको अरेंज करेंगे are the most popular games, cricket and football are the most popular games. तो क्या आपको समझने की ज़रूरत है यहाँ पे? पहले आप अपना सब्जेक्ट आइडेंटिफाई करने की कोशिश करो, सब्जेक्ट आइडेंटिफाई करो, फिर वर्ब को रखो और उसके बाद सेंटेंस को अरेंज करने के लिए ट्राई करो। ठीक है, अब है more popular cricket is hockey then. अब यहाँ पे देखो आप लोग को क्या देखना है, मोर पॉपुलर मतलब आप किसी चीज़ को कंपेयर कर रहे हो, कंपेयर कर रहे हो यहाँ पे मोर पॉपुलर। जब हम डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन करेंगे एडजेक्टिव्स की, उसके बाद तो ये क्वेश्चन ऐसे ऐसे बन जाएगा। ठीक है, तो मोर पॉपुलर मतलब तुम कंपेयर कर रहे हो, यहाँ दो गेम्स के नाम दिए हुए, दो स्पोर्ट्स के नाम दिए हुए। ठीक है, सो क्रिकेट इज ऑलरेडी लिखा हुआ है, तो हम स्टार्ट करेंगे cricket is more popular than hockey. Understood? Next question देखते हैं हम। On the road side played cricket is even. So यहाँ पे क्या लिखा है, ऑन द रोड साइड। जो छोटे छोटे फ्रेजेस हैं उनका मतलब समझने की कोशिश करो। On the road side, road side के मतलब रोड के साइड में प्लेड खेला जाता है, क्रिकेट, क्रिकेट इवन मतलब भी, तो क्रिकेट रोड साइड के रोड साइड में भी खेला जाता है। Cricket is even played on the road side. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। Different religions people of peacefully live here. ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या है, different religions people of peacefully live here. Live here जो है ये आपका क्या है, ये है आपका वर्ब, लिव रहना, ये आपका वर्ब है। क्या हो रहा है, रहना। अब कौन रह रहा है, कैसे रह रहे हैं, पीसफुली रह रहे हैं, तो इसको तो अपन बाद में ले लेंगे। तो people of different religions live here peacefully, तो वर्ब आएगा और वर्ब के बाद आएगा आपका कि वो किस तरीके से रह रहे हैं, जिन्हें एक्चुअली हम एडवर्ब कहते हैं, बाद में समझेंगे उस बात को।
People of different religions live here peacefully. अब है spoken here, there are languages many, ठीक है। अगेन ये है आपका वर्ब क्योंकि इसमें आ रहा है आर, ठीक है, सॉरी, एंड यहाँ पे सॉरी आर ये आपका एक वर्ब दिख रहा है अपन को, एंड यहाँ पे आ रहा है स्पोकन हियर, तो यहाँ पे आएगा आपका there are many languages spoken here. Are verb आ गया, अब उसके हिसाब से सेट करना पड़ेगा। देखो कभी या तो सब्जेक्ट समझ आएगा या वर्ब समझ में आएगा और उसके बाद आपको अरेंजमेंट करना पड़ेगा। Very rich India is culture in, अब इज है तुम्हारा वर्ब, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं हम, सब्जेक्ट हुआ तुम्हारा India, India is, okay, India क्या है, वेरी रिच इन कल्चर, ठीक है। तो आई होप ये हो गया। सिर्फ दो क्वेश्चंस और देख लेते हैं फिर हम आगे बढ़ेंगे। Good maths both are at, अब यहाँ पे एक सब्जेक्ट दिख रहा है आपको मैथ्स, ठीक है, लेकिन यहाँ है वर्ब आपका आर। अब यहाँ पे maths both are good at नहीं, तो यहाँ कैसा आएगा, both are good at maths, दोनों मैथ्स में अच्छे हैं। Okay, Rohit in English very good is, so subject क्या है अगर रोहित, वर्ब है is, Rohit is adjective very good in English, ठीक है। अब ना जम्बल्ड वर्ड्स के साथ क्या होता है, जैसे जैसे आप एक एक पार्ट ऑफ स्पीच करते जाओगे, जैसे अभी हम आज पढ़ेंगे question tags और नाउन्स, ठीक है, तो जैसे आप नाउन्स पढ़ोगे फिर प्रोनाउंस पढ़ोगे, एडजेक्टिव समझ में आएगा, एडवर्ब समझ में आएगा, इनकी प्लेसिंग कैसे होती है समझ में आएगा, उसके बाद तो ये क्वेश्चंस बहुत ईजी हो जाएंगे। तो अभी अगर टेंशन हो रहा है तो उसे अटेंशन मत दो, लोड मत लो, ओके। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो सेंटेंसेस का हमारा लास्ट पार्ट बचा है और एक और क्वेश्चन बचा है जिसे मैं भूल गई। तो Raghav got better so marks happy his, Raghav got better marks so he is happy, ठीक है। सो बट अगर ऐसा आता है तो समझ लो कि ये ज्वाइनिंग होते हैं, तो कंजंक्शंस जब हम करेंगे तब ये ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। अब हम आते हैं फाइनली question tags में, और question tags क्या है, हमारे सेंटेंसेस, जो हमारा सेंटेंस टॉपिक है उसका लास्ट पार्ट है। question tags क्या होते हैं, मैं अगर सिंपल कुछ सेंटेंसेस बताऊं तो इट तुम फर्स्ट आई थी नहीं, और तुमने खाना खा लिया नहीं, और, अम, आप मुझसे बहुत प्यार करते हो है ना। तो ये जो लास्ट में नहीं ना है ना, ये होते हैं question tags. जैसे कि अगर यहाँ पे अभी मैं एक एग्जांपल दिखाती हूँ, ठीक है। You are a student aren't you, अरे तुम स्टूडेंट हो नहीं क्या।
अब क्या है इसमें एक सिंपल सी बात समझने आनी है। अगर तुम एक पॉजिटिव सेंटेंस बोल रहे हो तो एक नेगेटिव टैग लगा दो, अगर तुम एक नेगेटिव सेंटेंस बोल रहे हो तो एक पॉजिटिव टैग लगा दो, ठीक है। जैसे कि तुम अच्छे हो, नहीं क्या, तुम बुरे हो, या फिर तुम अच्छे नहीं हो, है ना। ऐसा कोई बोलेगा तो नहीं, लेकिन समझाने के लिए, दैट्स इट। अगर कोई पॉजिटिव सेंटेंस है तो हम नेगेटिव टैग चिपका देंगे, अगर कोई नेगेटिव सेंटेंस है तो हम पॉजिटिव टैग चिपका देंगे, ठीक है। एक बार हम question tags को तमीज से, आई मीन अच्छे से समझ लेते हैं। Question tags are short questions at the end of statements. ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस होते हैं, जैसे आंट यू, इजंट she और, uh, आंट वी, ये जो होते हैं, एंड ये आपके सेंटेंसेस को बहुत इंटरेस्टिंग बना देते हैं, ठीक है। There are mainly, they are mainly used in speech when we want to. जब हम बात करते हैं, when like when we are talking, specially जब आपके कॉन्वर्सेशन होते हैं तब आप यूज़ करते हो, ठीक है। अब क-, क्यों यूज़ होते हैं, इनका पर्पस क्या होता है? They confirm that something is true और नॉट, और to encourage a reply from the person we are speaking to. तो हमारे question tag हम यूज़ क्यों करते हैं कॉन्वर्सेशन में? अगर जैसे आपको कोई बात पता लगानी है कि वो सच है या झूठ है, जैसे कि अरे वो तो चली गई थी, नहीं क्या, वो तो नहीं गई थी, है ना। तो क्या हुआ यहाँ पे, अब आप एक तो आपको सच्चाई पता लगानी है कि आखिर बात क्या थी, आखिर हुआ क्या था। आंटियाँ ऐसी बड़ी बात करती हैं, अच्छा वो तो हुआ था ना, नहीं क्या, ऐसी वाली बातें। दूसरी चीज़ होती है जब आप सामने वाले को आप चाहते हो कि वो कोई रिप्लाई करे, अगर आप सिंपल एक स्टेटमेंट दे दोगे वो तो चली गई थी, तो क्या हुआ, बात वहीं ख़त्म हो गई। लेकिन अब आप चाहते हो कि जो सामने वाला बंदा है वो कुछ रिप्लाई करे, ठीक है, आप उसको मोटिवेट कर रहे हो, बताओ बताओ मुझे आखिर क्या माजरा है। तो इसीलिए क्या हुआ यहाँ पे आपका पर्पस सॉल्व हुआ, कैसे, question tags यूज़ करने से। Question tags are formed with the auxiliary or modal verb from the statement and the appropriate subject. अब यहाँ पे हमारे जो auxiliary verbs होते हैं जैसे कि isn't, is, am, are, was, were, has, have. अब modal verbs होते हैं आपके must, can, could, should, ये सारे, ये हम समझेंगे, अभी लोड मत लो। लेकिन इन वर्ड्स के साथ आप इन्हीं वर्ड्स का कॉन्ट्रैक्शन यूज करते हो नॉट के साथ, ठीक है, उन्हें कहते हैं हम question tags. अब जैसे यहाँ देखते हैं, ये इमेज ब्लर्ड लग रही है शायद। A question tag is a small question at the end of a statement. अब जैसे मैंने बताया था, अगर कोई पॉजिटिव स्टेटमेंट है, ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है, तो उसमें आप एक नेगेटिव question tag लगा दोगे। कैसे? यू आर अ स्टूडेंट. अब जब तुम लिख रहे हो यू आर a student, तो यहाँ पे कोई भी नेगेटिव वर्ड नहीं है। There is nothing like does not, do not, did not, no, कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है, मतलब ये एक पॉजिटिव स्टेटमेंट है। अगर ये एक पॉजिटिव स्टेटमेंट है तो इस स्टेटमेंट में हेल्पिंग वर्ब या ऑक्सिलरी वर्ब क्या है? आर है, ठीक है। अब इस आर को यहाँ पे लास्ट में लगाओ एक कॉमा और इस आर को कॉन्ट्रैक्शन करो नॉट के साथ, मतलब ये हो जाएगा आर एन टी, ठीक है, आर नॉट, आरंट शी। और इसके बाद हम किसकी बात कर रहे हैं? सब्जेक्ट क्या है आपका? सब्जेक्ट है यू। उस सब्जेक्ट को लास्ट में लगा दो आरंट यू और एक क्वेश्चन मार्क। इसको हम एक बार और समझते हैं, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ ज़्यादा जगह है, यहाँ पे देखते हैं। कभी भी मैं कोई भी सेंटेंस अगर बोल रही हूँ, ठीक है, तो just a second guys, I think we should use a slide. अगर मैं बोल रही हूँ आई एम अ स्टूडेंट, अगर मैंने बोला आई एम अ स्टूडेंट, अब यहाँ पे मेरा हेल्पिंग वर्ब क्या है? मेरा हेल्पिंग वर्ब है एम। मेरा जो स्टेटमेंट है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है? मेरा स्टेटमेंट पॉजिटिव है, तो मुझे अगर question tag बनाना है तो यहाँ पे मैं कॉमा करूँगी इसको, ये हेल्पिंग वर्ब जाएगा यहाँ पे, ठीक है, और एम का बन जाता है एंट और ये एंट आई, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्शंस सारी लिस्ट आई प्रोवाइड यू। अभी हम सिर्फ समझ रहे हैं हमें कैसे लिखना है। अब जैसे मैंने बोला she has fever, अगर मैं बोल रही हूँ she has fever, ठीक है, मुझे इसका बनाना है कॉन्ट्रैक्शन, तो मैं इस फुल स्टॉप को बनाऊंगी कॉमा, ये है मेरा हेल्पिंग वर्ब, ये जाएगा यहाँ पे, और हैज नॉट, ठीक है, हैज नॉट कैसे लिखते हैं, एन अपॉस्ट्रोफी और टी, और मेरी सब, मेरा सब्जेक्ट कौन है, सब्जेक्ट है मेरा शी, और ये शी जाएगा मेरा हेल्पिंग वर्ब के बाद, हैजंट शी, और आ जाएगा एक क्वेश्चन मार्क, ठीक है। क्या करना है मुझे, मुझे सिर्फ देखना है पहली चीज़ मेरा हेल्पिंग वर्ब क्या है और मेरा सब्जेक्ट क्या है। हेल्पिंग वर्ब मैं लेके गई, उसके साथ मैंने फिट किया नॉट और उसके आगे लगाया subject with a question mark, that's it. This is how I have to form my question tags. एक और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे अगर मुझे मा-, आ, they are performing, they are परफॉर्मिंग। अब मैंने बोला वो परफॉर्म कर रहे हैं। सबसे पहले बताओ सब्जेक्ट क्या है? सब्जेक्ट है मेरा दे, ठीक है। अब मेरा वर्ब क्या है? हेल्पिंग वर्ब है मेरा आर, ठीक है। तो ये गया, ये बना मेरा कॉमा, हेल्पिंग वर्ब गया यहाँ पे, तो ये आ जाएगा आर, इसके साथ फिट करेंगे हम नॉट और सब्जेक्ट लगा देंगे। सब्जेक्ट क्या है? दे, आरंट दे, और लग गया एक क्वेश्चन मार्क। ये बन गया आपका question tag. अब ये हुए पॉजिटिव स्टेटमेंट्स में जहां पे मैंने नेगेटिव लगाए, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर कोई नेगेटिव स्टेटमेंट है, जैसे कि मैरी इजंट अ टीचर और स्वाति इजंट अ टीचर, मैं कोई नेगेटिव स्टेटमेंट जब बोल रही हूँ उसके बाद मैं पॉजिटिव टैग लगाऊंगी। चलो एक बार और यहाँ पे देखते हैं। मैंने बोला स्वाति इज इजंट, ठीक है, इजंट मतलब ये क्या है, ये इसका मतलब क्या है, इज नॉट, ठीक है। स्वाति इजंट अ टीचर। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मेरा जो पूरा स्टेटमेंट है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है? यहाँ पे एक बड़ा सा नॉट दिख रहा है, इसका मतलब मेरा जो, अ, सेंटेंस है वो क्या है, नेगेटिव सेंटेंस है। नेगेटिव सेंटेंस में क्या करना है मुझे, इसको मैं बनाऊंगी कॉमा, ठीक है। मेरा हेल्पिंग वर्ब क्या है, इजंट, और मेरा सब्जेक्ट क्या है, स्वाति, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्योंकि मेरा हेल्पिंग वर्ब मतलब मेरा सेंटेंस नेगेटिव था, मैं हेल्पिंग वर्ब को पॉजिटिव करूंगी। यहाँ पे सिर्फ आएगा इज, इज नॉट नहीं आएगा, इजंट नहीं आएगा, और स्वाति इजंट स्वाति नहीं बोलूंगी। अब स्वाति के लिए मैं क्या यूज कर सकती हूँ, प्रोनाउन स्वाति की जगह मैं लिखूंगी she, because I am talking about a female, isn't she, और आ जाएगा एक क्वेश्चन मार्क, ठीक है। अनदर एग्जाम्पल, जैसे कि मान लो अशोक इज नॉट स्लीपिंग, ठीक है। जैसे कि अशोक इज नॉट स्लीपिंग, अगर ये मेरा सेंटेंस है तो इस सेंटेंस में ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है? ये एक नेगेटिव सेंटेंस है क्योंकि मेरे पास यहाँ पे आ गया है मेरा वर्ड नॉट। अब मुझे अगर इसका question tag बनाना है तो मैं क्या करूँगी, पहले मैं देखूंगी मेरा सब्जेक्ट क्या है, ठीक है। मेरा सब्जेक्ट है अशोक और मेरा इसमें वर्ब क्या यूज़ किया है मैंने, मेरा वर्ब यूज़ किया है मैंने इज। लेके जाओ अपने वर्ब को यहाँ पे इज। अब अशोक के साथ शी तो लग नहीं पाएगा, है ना, ही आना चाहिए, तो इज ही करके अपन लगा देंगे एक क्वेश्चन मार्क और अपन को पता चल जाएगा कि अशोक जो है वो सो रहा है या नहीं सो रहा है, ठीक है। So this is how we have to do it. अब हम जाते हैं वापस अपनी स्लाइड में और कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं।
अब ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि a positive statement is followed by a negative question tag. जैसे जैक इज फ्रॉम स्पेन, यहाँ पे कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है तो मैंने लिखा इजंट और जैक की जगह मैंने लिखा ही, ठीक है। मैरी कैन स्पीक इंग्लिश। अब यहाँ पे आया है आपका वर्ब कैन, जो कि एक मॉडल वर्ब है, तो कैन की जगह हो जाएगा कांट और मैरी की जगह आ जाएगा शी। आई होप इतना क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। जब आपके पास यहाँ पे बहुत सारे question tags लगे लिखे हुए हैं, ठीक है, जैसे लिखा हुआ है you are a student, helping verb क्या है? आर, ठीक है। अब अगर तुम्हारा हेल्पिंग वर्ब आर है, इसको आप नेगेटिव टैग बनाओगे, आर के साथ आ जाएगा आरंट you, ठीक है। ही इज वेरी बिजी, तो हेल्पिंग वर्ब है इज, तो आ जाएगा इजंट ही। अगर वॉज है, he was happy, wasn't he? They were surprised, weren't they? You speak English, don't you? Okay, अब एक चीज़ और समझने वाली बात है कि मान लो अगर आपके पास वर्ब है ही नहीं, ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पे एक सेंटेंस अभी पढ़ा, यू स्पीक इंग्लिश। अब मुझे इस इस सेंटेंस में मेरे पास एक हेल्पिंग वर्ब तो है ही नहीं, अब मैं किस चीज़ को आगे लेके जाऊंगी? तब हमारे जो तीन मैजिकल वर्ड्स हैं वो आएंगे हमारे काम में। कौन-कौन से थे? एक है हमारा डू, और एक होता है हमारा डज, और एक होता है डिड। अब ये जो आपके डू और डज हैं ये आते हैं, ये यूज होते हैं हमारे प्रेजेंट में या फ्यूचर टेंस में, ठीक है। और सिर्फ जो आपका डिड होता है वो यूज होता है आपके कोई भी स्टेटमेंट जिसमें आप पास्ट की बात कर रहे हो, ठीक है। अब इसमें भी क्या चीज़ है कि अगर मैं डू की बात कर रही हूँ तो ये यूज होता है प्लूरल के साथ, बहुत सारे लोग हैं, और अगर मैं डज की बात कर रही हूँ तो ये होता है यूज सिंगुलर के साथ, ठीक है, ये यूज होता है सिंगुलर के साथ। तो अब यहाँ पे, ठीक है, अब हम यहाँ पे क्या देखने वाले हैं कि ये जो है आ, मेरे पास जो ऊपर सेंटेंस है, तो इस सेंटेंस में यू स्पीक इंग्लिश, यू मेरा सिंगुलर है या प्लूरल है, एक ही बंदे की बात कर रही हूँ मैं, ठीक है, जैसे मैं आपकी बात कर रही हूँ तो यू स्पीक इंग्लिश, आप एक ही हो, तो यू जो है यहाँ पे इसके साथ मुझे यूज करना पड़ेगा डू, इसीलिए क्योंकि आई और यू के साथ हमेशा डू यूज होता है, ठीक है। मतलब बेसिकली हम हमेशा आई और यू को बहुत इज्जत देते हैं, इंग्लिश में ना बहुत रिस्पेक्ट दी जाती है, तो आई और यू के साथ देखना आप हमेशा आई के साथ भी हैव यूज़ करोगे और यू के साथ आप कभी भी हैज़ या इज यूज़ नहीं करोगे। So you have to make sure of that.
अब क्या करेंगे हम यहाँ पे, क्योंकि यू के साथ मेरा हेल्पिंग वर्ब अगर नहीं है तो मुझे do use करना है, तो you speak English, मैं लगाऊंगी यहाँ कॉमा और हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा डोंट और मेरा सब्जेक्ट आ जाएगा यहाँ पे don't you and a question mark. अगर इसी की जगह ये यू नहीं होता, सपोज ये यू नहीं होता और यू की जगह होता यहाँ पे she speaks English, ठीक है, अगर ये होता she speaks English तो फिर हम क्या करते, इंग्लिश भाई इंग सब मिटता ही जा रहा है, हाँ <laughs> इंग्लिश, ठीक है। अब यहाँ पे she speaks English, she singular है और शी के साथ हम यूज करेंगे डज। She के साथ हम क्या यूज करेंगे, शी के साथ हम यूज करेंगे हम डज। तो क्या हो जाएगा, ये आएगा कॉमा और ये डज वर्ब जाएगा यहाँ पे, जिसके साथ हम ऐड करेंगे नॉट और आ जाएगा हमारा सब्जेक्ट यहाँ पे doesn't she with a question mark, ठीक है। Understood this much. अगर आपके सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं है तब आपको यूज करना पड़ेगा डू या डज, और अगर मान लो नेगेटिव पास्ट फॉर्म में है तो did. Do, does या डिड अगर आपके सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो, ठीक है। सो, अब हम वापस एक बार अपनी स्लाइड में जाते हैं। तो अब है you speak English don't you, he studies Spanish. अब ही के साथ आएगा doesn't, doesn't he. You studied in for the test, तुमने टेस्ट के लिए पढ़ाई की थी। अब ये पास्ट टेंस है, पास्ट के साथ हम क्या यूज करेंगे, did, so didn't you. तो अब है you have studied all week. अब यहाँ पे हमारा जो वर्ब है वो है हैव, हेल्पिंग वर्ब है हमारा have, haven't you. You had arrived. अच्छा ठीक है, अब एक बार हम क्या करने वाले हैं, हम इसमें समझने वाले हैं एक ही सेंटेंस को अलग-अलग तरीके से। जैसे कि you are, you are good, यहाँ पे मेरे पास एक हेल्पिंग वर्ब है जो है आर, तो मैंने यहाँ पे कर दिया कॉमा आरंट you, ठीक है, एंड क्वेश्चन मार्क। अब अगर मैंने लिखा you speak English, अगर मैंने लिखा you speak English, यहाँ पे मेरे पास हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो यू के साथ लगेगा don't, don't you और आ जाएगा क्वेश्चन मार्क। अगर यहाँ पे मेरे पास होगा you have spoken English, तो क्योंकि मेरे पास यहाँ पे मेरा जो है वर्ड क्या है, हैव, हेल्पिंग वर्ब मेरा है हैव, तो मेरे पास यहाँ पे आ जाएगा हैवेंट you question mark. ठीक है, अगर मैंने लिखा she has danced well, ठीक है, she has danced well, लेके गई मैं अपना कॉमा हैजंट she. अब अगर मान लो मेरा सेंटेंस होता she slept, she slept मतलब वो सो गई, she slept. अब यहाँ पे मेरे पास कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं है और मैं पास्ट की बात कर रही हूँ, वर्ब को देखो समझ में आएगा, वो मैं पास्ट की बात कर रही हूँ, तब आएगा didn't she question mark. She has slept, she slept didn't she. अगर यहाँ पे मैं लिखती she is sleeping isn't she, ठीक है, तो यहाँ पे इस तरीके से आपको समझ में आएगा कि जब आपके पास कोई पॉजिटिव सेंटेंस होता है तो आप नेगेटिव टैग यूज़ करते हो, और जब कोई नेगेटिव सेंटेंस होता है तो आप पॉजिटिव टैग यूज़ करते हो। ठीक है, ये रहे हमारे पास नेगेटिव में, like they are not funny are they, तो यहाँ पे इसमें से नॉट हटा के उसको पॉजिटिव टैग बना दिया। He should not say things like that, should he, again हमने इसको पॉजिटिव टैग बना दिया। ठीक है, अब हम यहाँ पे हमारे पास और एग्जाम्पल्स हैं जहाँ सारे नेगेटिव टैग्स यूज़ किए, मतलब नेगेटिव वर्ब्स थे और हमने बनाया पॉजिटिव टैग। जैसे कि you are not a teacher are you, he isn't crazy, तो यहाँ पे क्या होगा, is he. He was not relaxed was he, they were not late were they, you don't speak French do you, you did not study for the sta-, uh, st-, for the test did you, you have not been here all week have you, you had not done it before them. तो यहाँ पे आ जाएगा हैड you, सब में से नॉट हटा के सिर्फ वर्ब को आगे लगा देना। ठीक है, you won't fail the exam will you, you can't drive a car can you, you couldn't do it for me could you, we must not say anything must we, you shouldn't be so busy should you, You wouldn't stop me, would you? ठीक है, तो जितने भी यहाँ पे आपके जो स्टेटमेंट्स हैं इसमें आपने नेगेटिव को हटा के पॉजिटिव टैग्स लगा दिए, दैट्स इट। यही करना है हमें question tag में। अब in our next video we are going to start with some exercises based on question tags ताकि आपको ये बहुत अच्छे समझ में आ जाए। Plus we are going to discuss some really interesting vocabulary words and some pronunciation tips as well. So I'll see you in the next video. ठीक है, take care, bye bye.